नमस्कार मित्रों, bhuwan joshi ko inssaf दिलाने की इस महाजंग में, इस महासमर में आपका स्वागत है। आप सब लोग बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। एक लड़के को अकेले घेर करके एक भीड़ ने नोच नोच के मार डाला और उसके इंसाफ की जंग में आपने राष्ट्रनीति को सपोर्ट किया है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, क्योंकि bhuwan joshi ko inssaf दिलाना हमारे चैनल के प्रथम प्राथमिकता बन चुकी है। लेकिन क्या आप लोग ये समझ रहे हैं कि 11 लोगों के केवल गिरफ्तार हो जाने से bhuwan joshi ko inssaf मिल जाएगा? क्या केवल पुलिस द्वारा अरेस्ट कर लिए जाने से इंसाफ मिल जाता है? अगर आप ये सोच रहे हैं तो आपको कानून, संविधान, सीआरपीसी, आईपीसी का ज्ञान नहीं है। आज मैं इतना बड़ा खुलासा करने जा रहा हूं, क्या क्या कानूनी पचड़े इसमें फंस सकते हैं। दोस्तों, आप लोगों को मैं बताता हूं कि जो केस bhuwan joshi के साथ हुआ, उसकी घेर करके हत्या हुई, इस पे 4 या 5 कानूनों की बात आई है। सबसे पहले है आईपीसी की धारा 302, जिसे कहते हैं हत्या, इसमें 20 साल की सजा होती है। फिर दूसरी संगीन धारा आई है पॉक्सो एक्ट। पॉक्सो एक्ट 12 साल से कम या 16 साल से कम उम्र के बच्चों के साथ यौन छेड़छाड़ के उम्र में यौन छेड़छाड़ के लिए ये केस लगता है, ये फाइल भी दर्ज किया गया है। तीसरी जो धारा है 120 बी, आपराधिक साजिश रचना, और इसके अलावा दो और कानूनी धारा इसमें लगाई जा सकती है। एक तो होता है बलवा, जहां पे भीड़ द्वारा या कोई आपस में लड़ाई के द्वारा हिंसा की जाती है, और तीसरा होती है अशांति फैलाना और।